हेलो एन वेल्कम गाई स्वागाई स्वागाई अब फेंटास इडिशन चलेंजर में तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूरोपियन क्रिकेट लिग टीटेन मैच की जो की मैच होने वाला यहां से ब्रेशिया सिसी वर्सिस काल्टॉन के बिच में तो चलिए तो बात करें से बेस्ट पर में एक बच कर्ट माइय मैं और फेंटसार्ट मैम लेका से खेला जा तो बात करें इस मेंच की तो j przysz दोपेर में एक बाच कर 30 मिनिट पर कर्टमा ओल मलंगा स्पैन में खेला करते हैं पीच रिपोर्ट की बात करो तो यहां से बेश्मेन और बॉलर्स धोनों को मिल सकता है एकशो ड़स स्कौर की बात करो तो यहां से बड़े स्कौर भी बनते होज दिखाई प्रफिदेंस लेवल इनका हाई है और अच्छा कर सकते हैं इस टिम के सामने भी बाकी यहां से यासिर नवाज की बात करो तो इनका नाम कई कई पर आपको यासिर ठुलू भी दिख सकता है दोनों एकी प्लियर से सात रण किया पहली मैच के अंदर दूसरी मैच के अंदर पचीस रण किये तिसरी मैच के अंदर नो रण किये तो ओके-ओके पिक रहेंगे स्मॉल लिक के लिए थोड़े से यहां से रिस्की ओ सकते हैं क्योंकि अभी जो सामने वाली टीम है उनका जो बोलिंग एटेक है वो है थोड़ा सा मजभूत है तो यहां से से पिक रहेंगे लेकिन फिर भी और ओब निला तो यह से यह से यासीर नमाज को लेके जा सकते हो बागी इमाद खान ऐसी protea यह यहां से किसको पूरी टूर्णामेंट कवर की जाएगी इसके साथ-साथ कल से असाम वोमन टीट्वेंटी शुरू हो रहा है तो वो शुरू से लेकर आखिर तक पूरी टूर्णामेंट कवर की जाएगी और इसके साथ-साथ इस्यल टीटेन तो अपना पूरा चल रहा है और साजा टीटेन भी कवर किया जाएगा तो जहां पर वीनिंग अच्छी हो सके और सारी मैचिस कवर की जाएगी तो इसके लिए यूटूब चैनल को सस्क्राइब कर लेजएगा और फाइनल टीम के लिए टेलिग्राम से जुड़ जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर आप सर्च भी कर सकते हो दोनों में से कुछ भी सर्च कर सकते हो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा सिंपल ही उसे ज सेंचुरी लगाना काफी बड़ी यहां से उपलब्दी होती है बाकी ओवर ओल भी रेकोर्ड्स उनके काफी है 16 में चीज़ केंदे 381 रहन है और वन डाउन खिलते भी है तो यह जब लेयर बाबर रूशन हमारी लिए वेर इंपोर्टेंट है मैं उनको कैप्टेंसिप और चाहिते पहली मैच के अंदर दूसरी मैच के अंदर 15 किये फिर 11 रहन का स्कॉर किया ओवर ओल भी रेकोर्ड उनके ठीक ठाके तो उपर से खेलते इसके लिए लिए जा सकते एजब लेयर बाकी अली रजा इस्लाम की बात करतो लास मैच के अंदर 33 की पारी खेली थी पहली प्रदर्जन तो अच्छा दिया था लेकिन सामने वाली टीम काफी वीक थी और वैसे उनकी ओर रोल रेकोर्ड देखने के लिए जाए तो इतने कुछ खास नहीं है दस मैचिस के अंदर 12 की एवरेट से 57 रन किये और तीन विकेट से लिए हो है राइट हैं फार्ट गेंड लेके जाना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है मुझे नहीं लगता कि इस टिम के सामने इनका पर्फरमस हो सकता है लेकिन फिर भी यार अपनी गड़ फिलिंग के अनुसार प्लेयर्स को लेके जाना हो तो जा सकते हो बशर खान के बाद कर तो पहली मैच के अंदर एकी वरस की लाच मैच के अंदर दो वरस की जापर दो विकेट मिला था बाकि ओवर ओल रेकोड्स तो उनके ठीक टा के आठ मैचिस के अंदर 16 या नहीं है कि मैच में लगबग आपको पूरी वरस करवाता हो नचर आ सकता है जब लेयर अच्छी चोईस हो सकता है बाकि कब सहजाद की वरस की गेन बाजच दूसरी मेच के अंदर पर्फॉमस नहीं की है बेटिंग से कुछ भी पहली मैच के अंदर प्रश नहीं किया बेटिंग से नहीं पर भी कुरी कि क्योंकि टिम की कैप्टेंशिफ करवारते हैं और कंडिशन के इसाफ से ओस करते हैं गैन बाजी करते हैं तो इनको लेना थोड़ा सा रिसकी ओस अपता है क्योंकि अगर ओस नहीं की तो यहां से बेटिंग से तो खास कुछ एक्षेप्टेशन रखेंगे नहीं नहीं हम लोग यहां से बात करें इमरान नवीद की तो पहली मैच के अंदर एक विकेट निकाला दो वस की गनबाजी की दुसरी मैच के अंदर दो वस की गनबाजी की एक विकेट निकाला तिसरी मैच के अंदर वस नहीं की क्योंकि कंडिशन कुछ इसाफ से थी कि उनके मैन प्लेयर को सा यहां से एक अच्छी फीक हो सकती है इम्रान नाविद लेके जा सकते हो बात करें यहां से जावेद मंगत तो यह बंदा पहली मैच से पीक रहा है और और वर रड़्वर सुन के काफी अच्छे एज़ फे लेके जा सकते हो लाश मैच के अंदर तीन विकेट निकाल दिया थे कुछ इस तरह से क्योंकि श्रेटिकल के इसाब से हम लोग जाते राइट हाम फाश गैन बाजी करवाई थी यहां से जाविद मुम्मद ने एज़र ब्लेयर अच्छी पीक है लेके जा सकते हो स्मोल लिग या ग्रान लिग दोनों में बाकि एहमद दुल्ला सफी की बात करो तो लास मैच के अंदर एकी ओश की गैन बाजी की लेकिन रेग्यूलेर बेजिस पर आपको दो ओश की पूरी गैन बाजी करता हो नजर आ सकता है यहां से जेखो इसमें कैसा है न कि अगर सज्जाद यहां से दो ओश नहीं करते तो यहां से शफी आपको दो ओश पूरी करते हो नजर आ सकते है तो आई थिंक के शायद शफी की जरूरत इस मैच के अंदर जादा पड़ेगी क्योंकि सामने वाली टीम काफी मजबूत है तो इसके लिए दो ओश की पूरी गेंद बाजी करते हो नजर आ सकते हैं यहां से अहमदुल्ला शफी बाकी यहां से बात करो बशारत अली वो भी अच्छी पी के एजफ लेके जा सकते हो लिक स्पिन गेंद बाजी करवा लेते हैं राइट हैं बेटिंग करवा लेते हैं बेंच की बात करो तो ऐसान अकबर जो कि दो मेंच खेल चुके चार और पांच नग का स्कोर किया सदनान खान एक कल वापस केलते हो नजर आ सकते और खेलते हो नजर आए तो यहां से सदनान खान काफी अच्छे प्लेयर से यहां से बात करो नाशीर उशन की साथ मेच के लिए जहापर कोई भी रन नहीं किया तो अगर वो खेलते हैं तो भी कुछ ज्यादा इंपोर्ट रहने वाले नहीं है तो बात करें यहां से टीम कार्टन की तो तीन मेच के लिए तीन इंटरनेशनल मेच भी खेले हुए तो काफी मजबूर्ट टीम है और काफी अनुपवई टीम है यहां से आगे भी आपको अच्छा करती है नजर आ सकती है अरून पिल्लाई राइट हैने बैटिंग करवा ले थे औप स्पिन गयन बाजी करवा ले थे गयन बाजी तो अभ बंदा स्कॉटलेंड से बिलोंग करता है जहां पर चार रन का स्कॉर किया बारा रन का स्कॉर किया लेकिन आपको बता दू स्कॉटलेंड की तरफ से विकेट किपिंग करवाता था यह बंदा जहां पर अच्छा स्कॉर किया था वहां पर बड़ी पारी भी खेली होई है त तो यहां से R.D. Macon थोड़े से यहां से रिस्की हो सकते हैं, परकि हो साउथ वेल की बात करो तो शेर रन के पहली मैच के अंदर एक वस्की गैनवाजी की दी, विकेट नहीं मिला, दूसरी मैच के अंदर 27 रन की है, एक वस्की गैनवाजी की विकेट नहीं मिला, तिसरी मैच पेहली मैच गेंदर 12 कोर्ण किया हूए लेंडें तो यहां से अप 1000 औरनियो दूरन के पेहलें पिलों के लाग करतें leuk इंडेंड़ स्वार्ट गएंड़ीं चोछ गेंदर और प्रमार्ण के भार्ण किया हो तो ओके-ओके पिक रहेंगे इनको लेना थोड़ा सा रिस्क हो सकता है बाकी बात करें यहां से सुजा खान पहली मैच के अंदर चार विकेट निकाल लिये थे और उनका कोठा मही पर पुरा हो गये क्योंकि पिछली दोने मैच में उनको विकेट नहीं मिला उनको यहां से डॉप करना काफी रिस्क हो सकता है तो इसके लिए हम लोग यहां से अभी बात कर實 convenience की स्टार्टिंग में भी ओरक करवा सकता है उनको ने मैच कपशेले नवेंबर 2021 में वहाँ पर उन्होंने स्कोटलेंड की तरब से चार ओर्स पूरी की है टी ट्वेंटी के अंदर लेकिन दिक्कत की बात कहा है कि तीनों मैंचिस के अंदर उसने ओर्स नहीं की ये बंदा जब भी ओर्स करेगा तब दो तिन विकेट निकाल लेगा ये आपको नोटिस करके चलना है काफी अच्छा बोला से अभी टिम की केप्टन सीब करवा रहा है लेकिन रेगुलर बेजिस पर बहुत सारी मैंचिस खिला हुआ है 34 मैंच के अंदर 40 विकेट से ए इवांस की इंटरनेशनल में इवांस अच्छी चोईस हो सकता है लेकिन तीनोई मैंचिस के अंदर इसने ओरस नहीं की जब भी ओरस करेगा तब आपको दो-तीन विकेट एक साथ में लेता हो नजर आ सकता है तो ये बंदे को थोड़ आसा यहांसे जिसकी प्लेयर के तोर पर ले सकते हो अगर पांच-छे टीम बनाते हैं तो यहांसे एक-दो टीम के अंदर उनको कैप्टनसिप है वाइस कैप्टनसिप भी दे सकते हो ये सोच करके ओरस करवाएगा जब भी ओरस करवाएगा तब विकेट निकालेगा जरूर बाकि बात करें यहांसे अंगुस ब्रेटी की एक विकेट निकाला पहली मैच के अंदर फिर विकेट उनको मिला नहीं है लेकिन ओवर सिर्फ एक एक की करवा रहे हैं तो उनको लेना थोड़ा सार इसकी हो सकता है बाकि आदिल रजा इंपोर्णेट भी है हर एक मैच के अंदर विकेट निकालते हुआ आ रहे हैं और यहांसे सीवम गुपता भी इंपोर्णेट प्लेयर रहने वाले हैं तो यह सारे प्लेयर्स और सारे स्टेट्स आपके समने हैं बाकि इन दोनों में से कोई भी अगर खेलता है तो विकेट गिविक सेक्षन में से इमाद खान को लेके जाएंगे यासिर नवाज भी उपनिंग करवाते हैं तो यहां से मैक केंड में भी लास्ट मैच के अंदर उपनिंग की थी लेकिन परफोर्मस इतना कुछ खास रहा नहीं लेकिन पहली दो मैच वो नीचे खेला था लास्ट मैच में ही ओपनिंग किया था यह बंदा खेलेगा तो जबजस पारी खेलेगा मैक केंड को थोड़ा सा नौटिस करके चलिएगा काफी अच्छा प्लेयर से बाकि बैटिंग सेक्शन के बात करो तो मैंने यहां से बी उसेन यहां से एट साउस्ट वेल और यहां से एस अली मूर्टजा को पिक किया हुआ है बाकि नदीब चोधरी थोड़े से नीचे खेलते हैं और बनेट का इतना कोई खास परफोर्मस रहा नहीं बाकि बैटिंग सेक्शन के बात करो तो मैंने यहां से एस खान को पिक किया है क्योंकि मुझे लगता है कि आज वो खेलता हूँ नजर आ सकता है इसके लिए मैंने यहां से पिक किया हुआ है काफी अच्छा प्लेयर से इनकी टिम की तरफ से तो इनको में लेके जाऊंगा बाकी आदिल रजा को पिक किया है यहाँ से और यहाँ से एस खान को लिया हुआ नीचे से बाकी यहाँ से किसी को लेखा जाना हुआ तो आप पिल्लाई के साथ जा सकते हो यह भी ओपनिंग करवा रहा है अच्छा परफरमस दे रहा है लगातार कंसंटरंसी से बाकी बॉलिंग सेक्षन की बात करो तो यह बंदा ओस नहीं करवा रहा है काफी इंपोर्नेट प्लेयर ह अगर खेलता हुआ नजर आने वाला है तो कि टेंप की कैप्टेंशिप करवा रहा है लेकिन ओस नहीं कि इसके लिए यहाँ से इनको अवोइड करके जा रहा है लेकिन जब भी ओस करेगा तब 2-3 विकेट निकालेगा इतना खाली आपको ज्यान रखके चलना है बाकी बश दया सकते वाकि जिये मुंबच की जगहा पर इन दोनों में से किसी बोलर्स का मैं तो ले सकते हो तो मेरी टिम कुछ इस में से दे सकता हूँ सदनान खान को और वाइस कैप्टेंसिप के तौर पर तो कुछ इस तरह को का सकती है फाइनल लाइन आपके बाद टेलिग्रम में तो टेलिग्रम से जुड़ना बिल्कुल ना बुलिएगा नीचे डिस्क्रिप्सेन में लिंक है इनकेस अगर लिंक वर्क ना करें दो टेलिग्रम में जाके सर्च भी कर सकते हो अग्ले वीडियो में तब तक आप पूरा वीडियो देखते हो अच्छा एनलेसिस करते हो अच्छी टिम बनाते हो अच्छी विphon करते रहो बाकि आपके लिए एक सर्प्राइज दली वीडियो लेकर हम लोग जल्द ही लोटेंगे तब तक क़े लिए बाई धन्यवाज जयिन जाइ बारत